असलाम आपको पताने जा रहा हूं स्टेप वाइस के आप यूई टी में इस साल एंट्रस्टर्स के लिए कैसे रिजिस्टर हो सकते हैं और क्या ऐसी चीज़े हैं जो आपको फाइदा दे सकती हैं यूईटी के से चाहिए देखते हैं स्टेप 1 आपने सबसे पहले एक पेमें चलान कैसे भरा जा सकता है आप इसको एक्षब की डेजिगनेटिट ब्रांचेज में तेरा सो रुपे जमा करवा कर घर सकते हैं लेकिन अगर आप कोविड-19 की विजए से घर से ट्रवल करके दूर नहीं जाना चाहते तो फिर दूसरा तरीके का भी अवेलेबल है है HBL connect की mobile application के जरीए यह आप online banking के जरीए यह चलान पेकर से आप unity.edu.pk की website पर जाएए और वहां पर यह चलान फॉर्म अवेलेबल है इसे fill-in कीजिए और payment कीजिए दूसरे step यह है कि आप unity की website पर जाएंगे और online entrance test registration पर आफटर submitting the fee in the bank यह registration बारह अप्राइल दो हजार एकिस से online स्कार्ट हो देगा तो बी रेडी बारह अप्राइल वाले दिन अगर आप register करते हैं तो आपको क्या फाइदा हो सकता है अभी थोड़ी सी दिन आप जब आपका login मुकमल हो जाएगा तो आप तीसरे step पर आएंगे और तीस है कि आप एक orientation session session अटेंड करेंगे इस orientation session का मकसद यह है कि आपको familiarize करवाया जाए कि आपका exam किस तरह से होगा इसका format क्या है question किस चकल में आएंगे इनको ABC को select कैसे यह orientation session जुम्हें और हफ़ते के रोज 21 और 22 मई 2021 वाले दिन इसके बाद पांचमा और final step युटी का इंट process 24 से 27 मई 2021 यहां पर being an experience teacher मेरी आपकी एडवाइज है कि आप सबसे पहले अपने आपको register कराएं और 27 वाली date को select के आपके जिनों में सवाल आ रहा होगा ऐसा क्यों इसका असल फाइदा यह है कि आपसे पहले आपकी colleagues दोस्त जो के पहले टेस्ट देंगे 24 पच्चिस 26 को त इस किसम के सवाल इस टेस्स में आ रहे हैं standard क्या है कैसा पूछ आपके बेतर perform करने की chances बढ़ जाएं तो मेरी आपको request है कि हमारे तजर्बे से फाइदा उठाए और इसी तरह से इन चीजों को process मैंने जानभूच कर इस वीडियो को बहुत short रखा ताकि आपको basic important dates पता इलावा entrance test को attempt करने की techniques क्या यह सब कुछ ले करके मैं इंशालला अगली वीडियो में आ रहा हूं हमारी इस वीडियो पर जरूर comment कीजिए और हमें बताइए अगर आप UET के admission process के बारे में exam के बारे में syllabus के बारे में या किसी भी दूसरी चीज़ के बारे में तो हमें comment section के अंदर सवाल कीजिए ताकि हमारी team आपको बेहतरीन जवाब देजाए आपको बेहतरीन जवाब देजाए I wish you a great success in the upcoming exam thank you very much